एक क्वेश्चन देख लीजिए, आपकी किताब का क्वेश्चन है। <coughs> अरे मैं तो सोच रहा हूं कि आज ही खत्म कर दें इसको। सर क्या कहता है? कहता है नंबर ऑफ आउटस्टैंडिंग शेयर 1/4/2021 कितने का साहब? 3000 का। फ्रेश इशू 720 शेयर फॉर कैश कब? 31/8। बायबैक 480 कब? डेटेड गिवन है। Calculate weighted average number of equity, यानी सिर्फ वेटेड एवरेज पूछा है। ऐसे सवाल भी 5 नंबर के पूछे जा सकते हैं आपसे। ईपीएस मत निकालो, बस वेटेड, क्योंकि आपने जितने भी सवाल देखा उसमें कमाल किसका था? वेटेड एवरेज। प्रॉफिट का कुछ कर ही नहीं रहे थे हम, ठीक है। तो सर कैसे निकालेंगे weighted average? Weighted average equity share साहब, जो हमारा पहला शेयर था 3000, तो ये तो इंटू हो जाएगा 12/12 पूरे साल के लिए, प्लस 720 कितने महीने रहेगा आगे? अगस्त के बाद सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, 7 महीने, seven by twelve plus buy back, buy back क्या करें? माइनस, माइनस बाय बैक क्या कर दे? माइनस। कितने बाय बैक है हमारे? 480। कब करा है? फरवरी में, तो फरवरी और मार्च 2 महीने के लिए टू बाय ट्वेल्व। सॉल्व करिए, 3000 माइनस 720 इंटू सात, चार प्लस चार सौ बीस माइनस अस्सी, जवाब क्या आया? ठीक है, अगला सवाल। ये सारे ऐसे सवाल है ना, अगर आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए ना कैलकुलेटर पे निकाल लोगे। लेकिन मैं एक बात बोलूंगा, क्योंकि जितना आसान है उतनी जल्दी भूला भी जाता है, तो आप इसको अच्छे से रिमाइंड करेंगे, ठीक है ना। जितने भी बच्चे हैं उसको अच्छे से देखेंगे और अच्छे से रिमाइंड करेंगे। ओपनिंग बैलेंस ऑफ शेयर्स 1/4/2021 को 2000 और 31/1 को इशू कर दिए 610 रुपए का एक, ओके। और 5 रुपए पेड अप है, 10 रुपए का ईच था लेकिन पेड अप कितना है? 5। कैलकुलेट सीखा है अभी एग्जाम्पल में, मैंने सारे एग्जाम्पल ले लिए जितने बन सकते थे। तो क्या निकालना है? नंबर ऑफ वेटेड एवरेज। तो weighted average equity share is equal to 2000 into twelve by twelve plus 600 कितने महीने भाई? 31 एक है तो जनवरी तो गया, फरवरी और मार्च रहा दो बटे बारह, लेकिन 10 में से 5 पेड अप है तो क्या कर देंगे? पांच बटे दस। निकालिए, दो हजार प्लस पचास, आंसर आ गया। ये सारा का सारा प्रैक्टिकल प्रॉब्लम है आपकी किताब का और आपके टेन ईयर के भी क्वेश्चंस हैं इसमें। कहता है एक चार को हमारे पास शेयर्स इतने का था, दस रुपए का एक था, और हमने फ्रेश इशू किया था कितने का, चौबीस हजार रुपए का इक्विटी, जो कि पांच रुपए वाला इक्विटी था सर, और ये क्या था, fully paid up. Calculate weighted average equity share, यानी दो क्लास के शेयर्स आ गए। <coughs> तो वेटेड एवरेज, ये जो क्वेश्चन अब मैंने बाद में बोला था देख लेंगे अभी, वही है। तीस हजार इंटू कितने आएंगे, कितने, ये दस रुपए वाला है, ध्यान देना, ये कितने वाला है, दस वाला, तो तीस हजार इंटू ट्वेल्व बाय ट्वेल्व, ठीक है, प्लस कितने हैं, चौबीस हजार। चौबीस हजार कितने महीने के लिए, छह महीने इंटू सिक्स बाय, लेकिन सर इसके अंदर कितने रुपए पेड अप है हमारा, पांच रुपए, वैल्यू हमारा कम है, यानी इसके कंपैरेटिवली ये फिफ्टी परसेंट है, ठीक है। तो हम इसको क्या करते हैं, नॉर्मली जैसे करते आए थे, अब ये हमारा फिफ्टी परसेंट कम है, या तो ये मैं कह सकता हूं इसको मुझे डबल करना पड़ेगा, ठीक है। चौबीस हजार, इसका एक फॉर्मूला बना देते हैं आपके लिए, बारह। चलिए ध्यान दीजिए, मैं इसको दो तरीके से कर देता हूं, जो भी आपको सूटेबल लगे वो कर लेना। ये दस वाला है और ये कितने वाला है, पांच वाला, तो इसका मतलब ये इसका हाफ है, तो लास्ट में मैं वन बाई टू कर दूंगा जितना पेड अप है, या फिर मैं लास्ट में कितना कर दूं मैं, ये दस रुपए वाला है तो ये इसका आधा ही होगा ना, ठीक है। नहीं तो आपका ऐसे क्वेश्चन में सबसे बड़ी वैल्यू जो भी बिग वैल्यू है दस है, उसको कंसीडर करिए। और मैं एक बार इसको एक बटा दो पहले समझ में आया, फिर मैं दूसरा तरीका भी कर दूंगा। एक बटा दो क्यों हुआ, क्योंकि ये इसका एक शेयर्स इसके बराबर है। या फिर मैं सिंपल सी बात करता हूं, मैं इसको यहां बता दूं, बता दूं तो पांच बटे दस कर देता हूं, ठीक है। और इसका थोड़ा आसान तरीका, और इसको क्या कर देता हूं, ओके, यानी जो जिसका जो वैल्यू है उसमें से सबसे बड़ी वैल्यू ले लो।
और उसको बेस मान के जो ओरिजिनल शेयर है उसी के हिसाब से कन्वर्ट कर दो। तो ये कितना आ जाएगा सर, प्लस ये कितने आ जाएँगे, दैट इज छत्तीस हजार। सर दूसरा तरीका बता दो, हम इसका क्या करते हैं, पहले बताओ ये समझ में आ गया, क्लियर है ये कैसे किया? अगर वो जितने रुपए तीन रुपए पेड अप होता तो मैं तीन बटे दस कर देता, ठीक है ना। अब इसका दूसरा तरीका कैसे करते हैं, हम वेट निकाल लेते हैं। एक मिनट, मैं कुछ फॉर्मूले बना रहा हूं, एक बार देख लेंगे। तीस हजार इंटू दस तीन लाख प्लस चौबीस हजार इंटू पांच चौबीस हजार बारह लाख इंटू छः बटे ट्वेल्व तीन लाख एक साठ तीन लाख तीन साठ और फेस वैल्यू दस से डिवाइड कर दो। छोड़िए आप ये वाला समझ लीजिए, यही ठीक है, नहीं तो वो दूसरा थोड़ा सा ना हमारा फॉर्मूला बदल जाएगा, बाकी हम क्वेश्चन देख लेंगे। ये क्लियर है? चलिए <coughs> क्या कहता है, नेट प्रॉफिट इक्कीस बाईस, इक्कीस और बाईस का नेट प्रॉफिट कितने का है, बारह लाख। और सर नेट प्रॉफिट बाईस तेईस, इसका मतलब दो सालों का ईपीएस पूछ रहा है, कितने का है, चालीस lakh. Number of equity share outstanding इकतीस बारह दो हजार बाईस, यानी इकतीस बारह दो हजार बाईस, इकतीस बारह दो हजार बाईस किसमें आएगा बताओ? इस वाले साल में आएगा, पिछले वाले में आएगा? इकतीस बारह दो हजार बाईस, इक्कीस बाईस का पार्ट है, बाईस तेईस का पार्ट है, बाईस तेईस, क्योंकि इकतीस दिसंबर यहां है। यानी ये जो आपको डिटेल दे रहा है किसकी दे रहा है सर, इससे रिलेटेड दे रहा है, ऊपर की बात ही नहीं कर रहा। ये समझ में आ रहा है? पहले फटाफट थोड़ा सा एक्टिव होइए, समझ आ रहा है? कहता है इस दिन तक मेरे पास जो शेयर था, शुरू से जब से था ना, वो इस दिन तक सिर्फ मेरे पास शेयर था, दैट इज हमारे पास बीस lakh number. Okay, the company decided two bonus share, दो दो दे देंगे हर एक को, एवरी। तो बोनस शेयर कितने होंगे साहब? बोनस शेयर्स होंगे दो देंगे ना आपको, ये नंबर है, रुपीस नहीं है। पहले समझो, बोनस शेयर ही आ गया। अब इस बोनस शेयर की कैलकुलेशन कब से मानोगे इशू होगा? जिस दिन से ओरिजिनल शेयर्स होगा, ठीक है। ऐसा थोड़ी है कि आपने इस दिन पे बोनस शेयर्स अगर दिया है तो इसी दिन से बोनस मारेंगे, नहीं नहीं, आप बोनस शेयर्स कब से मांगोगे? जिस दिन से ओरिजिनल होगा। तो साहब 2021 और 2022 का ईपीएस प्रॉफिट कितना है? 12 lakh divided by number of equity share, average करेंगे, नॉर्मल शेयर 20, ये तो था उस दिन या नहीं था? पूरे साल ही रहा होगा ये, क्योंकि स्टार्टिंग से ही चल रहा है। प्लस बोनस शेयर क्या था इस दिन या नहीं था? बताइए, बोनस शेयर लेंगे या नहीं लेंगे? जितने बच्चे लाइव है कमेंट करिए फटाफट, बोनस शेयर लिया जाएगा या नहीं लिया जाएगा? ईपीएस बताइए, बोनस शेयर लिया जाएगा या नहीं लिया जाएगा? चलिए थोड़ा सा मैं क्लियरिटी कर दूं आपको। मान लेते हैं एक साल, दो साल और तीन साल। इस दिन मेरे पास शेयर था एक लाख और कंपनी ने डिसाइड किया कि इस दिन बोनस शेयर देंगे पचास हजार। तो जो ये वाला साल है, मान लेते हैं 2020, 21, 22 और ये 23 है। 23 में हमारे पास बोनस शेयर कितने मिले? 50। और ये वाला शेयर भी हमारे पास 23 में कितना होगा? एक लाख। तो 23 में मेरे पास कितना है? डेढ़ लाख। लेकिन बोनस शेयर्स का नेचर क्या है भाई? जिस दिन से ओरिजिनल था उसी दिन से बोनस शेयर काउंटिंग चालू हो जाएगा। तो 2020 में भी कितना टोटल शेयर माना जाएगा सर? 2021 में भी कितने माने जाएंगे? 22 में भी कितने माने जाएंगे? समझ में आ रही है बात आपको? तो इसका मतलब जब ये शेयर स्टार्टिंग से था, इसी पे बोनस दिया गया, तो क्या बोनस शेयर्स भी अभी माना नहीं जाएगा इसमें? 40 लाख है, ठीक है, समझ में आई बात आपको? यानी बोनस शेयर्स ओरिजिनल शेयर्स के हिसाब से माना जाएगा। तो यानी 12 लाख डिवाइडेड बाय 40 लाख, 15 था 12 था, नेट प्रॉफिट 12 लाख इक्कीस बाईस, बाईस तेईस डिवाइडेड बाई क्या होगा, चालीस नहीं साठ, चालीस तो यही हो जाएगा ना, ये आ गया, ठीक है। देखिए पहले ये क्लियर। अब अगले साल के लिए भी निकाल ले, नेक्स्ट ईयर का यानी 2000। सर बस प्रॉफिट ही तो चेंज होगा, प्रॉफिट कितने का था, नंबर ऑफ शेयर्स वही रहेगा कितने, और बोनस शेयर भी कितने, चालीस, साठ, जीरो पॉइंट, डन। बताइए कोई डाउट है जी? पूछ लो किसी को डाउट है, जितने बच्चे लाइव में हैं वो भी पूछ ले, इसमें कोई डाउट है।